एशियाई सिंग जिनका आवास इस्थल कभी मध्यपूर्व एशिया से लेकर उत्तर भारत तक फैला हुआ था आज सिर्फ भारत के गीर राष्टी उद्यान तक सीमित होकर रह गए हैं आयू सियन ने इन्हें संकट गरस्त पजाती के शेडी में रखा हुआ है इनकी खाल का रंग सुर्क सावला रंग जिस पर काले रंग के धब्बे होते हैं से लेकर बालू या भूरे रंग का होता है अफरीकी शेरों की तुलना में एशियाई शेरों की अयाल कम विक्सित होती है साथ ही एशियाई शेर अपने अफरीकी रिष्टेदारों से आकार में भी छोटे होते हैं एशियाई शेरों के पेट की तवचा में एक अनुदहर्द तह होती है जो कि इनके और अफरीके शेरों के बीच एक और अंतर है सिंग के समू को अंग्रेजी में प्राइड कहते हैं मादा सिंग बड़े समू में रहती है जिसमें करीब 12 मादाएं अपने शावकों के साथ रहती है नरसिंगों का समू छोटा होता है जिसमें 4 से 5 सिंग होते हैं नर सिंग का छेत्र मादा सिंग से बड़ा होता है ऐसा मादा द्वारा शावकों के पालन पोशन की वज़े से होता है सिंग हमेशा बड़ा शिकार करना पसंद करते हैं ऐसा देखा गया है कि प्रमुखनर साथी शेरों की अपेक्षा शिकार का 74 प्रतिशत अधिक खाता है इनका प्रजनन का प्रमुख समय औक्टूबर से नवंबर के बीच में होता है और इनका प्रणेकाल करीब 3 से 6 दिन चलता है प्रमुखनर अपने अन्य साथियों की अपेक्षा ज़्यादा प्रजनन करता है प्रणेकाल के दौरान ये शिकार नहीं करते हैं उस दौरान ये सिर्फ पानी ही पीते हैं इनके शावक दो से तीन वर्षों में अपनी मा से अलग होते हैं जब एक नर्शावक युवा वस्था में पहुंसता है तो वो अपने समूँ से अलग होकर अपना क्षेत्र बनाता है किसी अन्य संकट ग्रस्त प्रजातियों की तरह ये भी विलुपती के कगार पर खड़े हैं इनको प्रमुक रूप से आवास स्थल की हानी, अवैद शिकार, मानव वन्यजीव संघर्ष, एवं आवास स्थल का विग्डन इत्यादी से खतरा है वर्तमान में राश्ट्री प्राणी उद्ध्यान में पाँच सिंग हैं, जिन में से दो नर और तीन मादा सिंग हैं जिन में एक रुम्ही से खताते हैं सिंग्यी ऊहीं थाणी से रुम से खतरा हैं कि उनको प्राणी का विग्डन की हानीदी से खतरा हैं I'm not that one heard me